नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। तो का हाल चाल है भाई लोग? आज के वीडियो में ला दिए हैं एगो Ola S1 Air के टक्कर का Electric scooter. आ जानेंगे कौन Electric scooter बा आपके लिए अच्छी रहने वाली है, आ देखेंगे कौन जीती जाती है। काहे से कि अभी तक जितना लोग Ola S1 Air खरीदा है ना, लोग काफ़ी डिसअपॉइंटेड है, काफ़ी ओकरा से परेशान हो गया है वो Electric scooter से। तो सोचे कि आप लोगों के लिए एगो अच्छा वीडियो लेके आया जाए और बताया जाए कि Ola S1 Pro के दाम में एगो और ही Electric scooter है जो कि काफ़ी अच्छा देखने को मिल रही है, काफ़ी अच्छा काम कर रही है। तो चलो वीडियो शुरू किया जाए। ओकरा से पहले हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, कहाँ से कि तबे ना आपको ऐसा ऐसा वीडियो मिलता रहेगा जो ना में मन लगते रहेगा। तो चलो चलो भाई अब वही सब्सक्राइब करो। तो चलो भाई लोग करा जाए श्री गणेशाय। सबसे पहले बात करते हैं बैटरी के बारे में, रेंज के बारे में, टॉप स्पीड के बारे में और मोटर पावर के बारे में। तो जो Ola S1 Pro है वो में हमें तीन किलोवाट आवर का बैटरी देखने को मिल जाएगा और रिवर के इंडी में हमें चार किलोवाट आवर का बैटरी देखने को मिल जाएगा। बैटरी की मदद से रिवर इंडी टूर रेंज 120 किलोमीटर का दे देती है, जबकि Ola S1 Pro कहती है कि 125 किलोमीटर का टूर रेंज देते हैं। लेकिन बात के जो लोग अभी गाड़ी खरीद लिए हैं कहते हैं कि अस्सी नब्बे तक मिल जाता है दो लोग को बैठा के। एक बाद बात करें मोटर के बारे में तो रिवर इंडी में जो मोटर का पीक पावर है वो 6.7 किलोवाट का है और जो Ola S1 Air है वो में 6 किलोवाट का मोटर का पीक पावर है। और दोनों ही गाड़िया का टॉप स्पीड बिल्कुल ही सेम है, 90 किलोमीटर प्रति घंटा का रफ्तार से। ओकरे बाद अब बात करते हैं अंदरूनी बात के कि जो से गाड़ी पे बहुत डिपेंड करता है कि कैसा है गाड़ी। तो देखिए दोनों ही गाड़ी में तो फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिल जाएगा, दो पाइप वाला, इसे समझ लीजिए। ओकर बाद पीछे की तरफ आपको दोनों ही गाड़ी में मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिल जाएगा। एक बाद बात करें ब्रेक के बारे में तो जौन Ola S1 Air है वो में दोनों ही चक्का में आपको ड्रम ब्रेक देखने को मिलेगा और जो रिवर इंडी है ओकरा दोनों ही चक्का में आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाएगा। बूट स्पेस के बात करें तो बूट स्पेस के बात करेंगे तो आप चौंक जाइएगा कि बूट स्पेस कौना में कितना है। Ola S1 Air में चौंतीस लीटर का बूट स्पेस मिलता है। अब बात की जाए रिवर इंडी के, तो रिवर इंडी में आपको 43 लीटर का बूट स्पेस मिलता है और आगवा आपको डिक्की जैसा मिल जाता है, वहाँ पे भी आप सामान रख लीजिएगा, बोतल वोतल माने जो चीज़ रखना होगा रख लीजिएगा। उसके बाद मोटरवा के बारे में बात करें तो मोटरवा दोनों का डिफरेंट यूज किया गया है। Ola S1 Air में हब मोटर यूज किया गया है और रिवर इंडी में मिड ड्राइव मोटर का यूज किया गया है। अब बात करें दोनों ही गाड़िया के डिस्प्ले के बारे में तो Ola S1 Air में आपको सात इंच का टच स्क्रीन डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा और रिवर इंडी में आपको छः इंच का EBN screen देखने को मिल जाएगा। जीरो टू फोर्टी की स्पीड जाने में दोनों ही गाड़ियाँ लगभग सेम टाइम लेती है, तनी फास्ट है Ola S1 Air और ई गाड़िया जो रिवर इंडी है ये तनी स्लो है, 3.7 सेकंड ले लेती है जीरो टू फोर्टी की स्पीड जाने में और Ola S1 Air zero to forty की स्पीड जाने में 30.3 सेकंड लेती है। एक बाद बात करें बिल्ड क्वालिटी के बारे में तो बिल्ड क्वालिटी के बारे में क्या कहा जाए, रिवर इंडी राजा है Electric scooter है भाई। आ ओला ओला के तो बारे में हम कुछ नहीं कह सकते हैं, ये खाली पैसा लोगों से छीन रहा है, बहुत ही चोर कंपनी हो गया है।
एगो तो सबसे पहली बात कि आफ्टर सेल सर्विस नहीं दे रहा है ठीक, खाली गाड़ी बेचे हैं और ओकरा बाद गाड़िया खराब होगी तो सर्विस कौन करेगा, तो इस पे ध्यान नहीं है। छोड़िए वो से हमको का मतलब, आप लोग को बता देते हैं, बढ़िया जौन लगेगा आप खरीद लीजिएगा। चार्जिंग के बात कही जाए तो zero to hundred percent charge होने में ओला पाँच घंटा लेती है, अब वहीं River Indie zero to eighty percent charge होने में पाँच घंटा लेती है। अब ये पूछेंगे कि ई का है, तो ई का है कि वो में चार किलो वाट का बैटरी दिया गया है रिवर इंडी में। एक बाद एक और ही चीज़ बता दें आप लोगों को, रिवर इंडी में दोनों साइड आप डिक्की जैसन एगो बॉक्स लगवा सकते हैं जो ना में आप और ही सामान डाल सकते हैं। तो बिजनेस वाला लोग खाती हमारा सबसे अच्छी गाड़ी लग रही है। अब बिल्ड क्वालिटी में तो एकदम राजा है, कुछ बोला ही नहीं जा सकता है। मतलब एक दो बार पटकाई हो जाएगी तो कोनो टेंशन नहीं है, उठा के पोछ पाछ के चल दीजिए। अब बात कर लेते हैं वारंटी के बारे में। तो रिवर इंडी में आपको बैटरी और गड़िया दोनों का आपको पाँच साल और पचास हज़ार किलोमीटर का वारंटी देखने को मिल जाता है। अब बात करें Ola S1 air की, तो ये में आपको गड़िया का वारंटी तीन साल और चालीस हज़ार किलोमीटर का देखने को मिलता है और बैटरिया का आपको तीन साल और अनलिमिटेड किलोमीटर का देखने को मिल जाता है। पैसा की बात करें तो Ola S1 air आपको 1.2 लाख माने एक लाख बीस हज़ार में एक शोरूम प्राइस के साथ पड़ जाएगी और जो रिवर इंडी है ये आपको एक लाख पच्चीस हज़ार में पड़ जाएगी एक शोरूम प्राइस के साथ। लेकिन एक लोचा है यहीं पे, रिवर इंडी का अभी डिलीवरी बेंगलोर में खाली किया गया है, सब स्टेट में नहीं गई है, तो जल्द ही सब स्टेट में आ जाएगी। अब देखते हैं सब स्टेट में आती है तो प्राइस में चेंज होता है कि क्या, लेकिन Electric scooter भैया बहुत ही बढ़िया है। तो फिर से एक बार कहते हैं भैया चाचा चैनलवा सब्सक्राइब कर लीजिएगा, काहे से कि हमारा जस लइकवन के रील देखने से फुर्सत नहीं है, तो भैया चाचा लोग ना देखेंगे, काहे से कि उन्हीं लोगों को गाड़ी के बारे में जानना जरूरी है। तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो कमी लगा होगा कमेंट सेक्शन में कहा दीजिएगा, जो क्वेश्चनों पूछना होगा कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। और हमारे साथ एक बार कह दीजिए, हमने यही ठाना, भारत को है स्वच्छ बनाना। जय हिंद, जय भारत।